तो हेलो दूस्तों कैसे आप सब लोग उम्मीर करता हूं बहुत अच्छ होंगे मेरे चैनल कमप्टीशन गुरूपर आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं बारत की प्रमुग नद्या एवन प्रमुग जीलों के बारे में जो आपके लिए बहुत इंपोटेंट होंगे तो जल्दी जल्दी से ये वीडियो को देख लीजेगा और अपने जो भी नंबर के आपके फेपर माता है उसको पक्का कर लीजेगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राब कर लेना और वीडियो को लाइक जरूर करना तो चलिए आज यमना नदी है वो किस के किनारे बसी है तो यमना नदी आगरा नगर के किनारे बसी है तो यमना नदी हो जाएगी आगरा नगर अगला है इलावाद किस नदी के किनारे है तो गंगा यमना का संगम इलावाद में होता है तो गंगा यमना का संगम कहां पर होता है इलावाद में हुगली है आगरा यमुना में गोहाटी जो गोवाँ हाटी असम्मे पड़ती है वो है ब्रह्मा पुत्र नदी चले एगले प्रिष्णों के और पड़ते हैं अगली है नर्मदा नदी नर्मदा नदी किसके किनारे पर इस्तित आगला अगली नदी है मांडवी मांडवी नदी पढ़जी पर इस्तित है पढ़जी किसकी रायदानी है पढ़जी गुवा की रायदानी है गुवा एक छूटा सा बहुत ही अच्छा सहर है जो की अपने साप सपाई के लिए भी जाना जाता है तो पढ़जी मांडवी किसके किसमे ह तो पढ़ जी गुवा में इस्तित है तो इस तरह इसको यहां पर लिख लेना इसको गुवा पर भी इस्तित है गुवा इसका राज्य हो जाएगा अगला है पुड़े किस में है मूठा में तो मूठा नदी किस पर है पुड़े पर तो यह इसका correct answer हो जाएगा चलिए अगले भी बोलते हैं और ताप्ती भी कहते हैं तो ये नदी कहां पर है ये हैं सूरत में सूरत को सूरत आपको पता है किस राज्य में सूरत है गुजरात में तो करेक्ट आंसर यानि कि आपका ताप्ती या तापी नदी है वो है गुजरात में अगला है आयुद्या आयुद्या कहा पर है शर्यू शर्यू नदी गहगरा भी बोलते हैं शर्यू नदी को तो वो कहां पर है अयुद्या में अयुद्या कहां पर है उत्तर प्रदेश में तो इस तरह इसको याद कर सकते हैं अगला है पंडर पुर में कौन सी नदी है भीमा तो भीमा नदी कौन सी है किस पर है पं तो यहाँ पर लिख सकते हैं यह है हैदराबाद में कहाँ पर है हैदराबाद में इस्तित है तो हैदराबाद में मूसी नदी हैदराबाद में करेक्ट आंसर हो जाएगा चलिए अगले प्रिशनों के और बढ़ते हैं अगली नदी है महानदी महानदी है संबल पुर में तो म विजयवाडा में इसका राइट आंसर है अगली है सतलज सतलज आपने को पड़ी होगी सतलनर जी है रोज पुरमे करेक्ट आंसर रोज पूर्त ज resetla नदी कहांपर है रोज पुरमे अगला है गंगा आपने गंगा बहुत सुनी होगी और गंगा के बहुत सारे उदगम भी है इसलिए मैंने यहाँ पर अच्छे अच्छे प्रस्ट रखे हैं गंगा के माद्यम से तो चलिए इसको विस्तार से पढ़ते हैं एक गंगा है जो पटना से होकर जाती है तूसरी गंगा है जो वारानसी से जाती है तो इस तरह आप से पुछना आएगा तो तीनों में से एक जरूर पूछा जाएगा तो गंगा कहां पर भी है पटना भी बारांसी पर भी और गाजी पूर पर भी अब चलिए अगले प्रिस्नों के ओर बढ़ते हैं अगले प्रिस्ने आपके सावर्मती ये कहां पर है सावर्मती नदी है एहमदाबाद में तो सावर्मती नदी कहां पर है एहमदाबाद में अब आपसे पूछा जाए एहमदाबाद कहां पर है तो ये भी आपको पता होना चाहिए एहमदाबाद गुजरात बर गुजरात में इस्तिते गुजरात एक राज्य है उसमें एम्दाबाद नदी इस्तिते है तो सावरमती नदी कहां पर है एम्दाबाद में तो एम्दाबाद सावरमती नदी एम्दाबाद हो जाएगा और चलिए अगली है आपकी काउम नदी काउम नदी कहां पर पढ़ती है औरंगा अगली है महानदी, महानदी कहाँ पर पढ़ती है तो वो पढ़ती है कटक में, तो correct answer कटक, तो आपको पूछा जाए महानदी कहाँ पर है तो कटक में इस्थते है, और आपको रायदानी और मुद्रास related वीडियो चाहिए तो कमेंट कर देना मैंसके उपर जरूर वीडियो ल से होकर जाती है, तो एक और है जो गंगा कहाँ पर भी है कानपुर पर भी उत्तर प्रदेश में भी है, हरिद्वार उत्तराखंड पर भी है, तो इस तरह गंगा के बहुत सारे हुद्गम माने जाती है, अगला है गोदावरी, गोदावरी कहा है तो वो है नासिक पर, तो चिप्रा नदी अब आपको पता है चिप्रा नदी उज्जेन में मानी जाती है तो करेक्ट आंतर उज्जेन कहां पर है उज्जेन उत्तर परदेश में है तो चिप्रा नदी कहां पर है उत्तर परदेश उत्तर परदेश तो चिप्रा नदी हो जाएगा उज्जेन उत्तर पर अगला है स्री नगर स्री नगर को जेलम नदी कहां पर है तो वो है स्री नगर स्री नगर किसकी राज़ानी है जे एन के जम्बू एन कस्मीर की राज़ानी है स्री नगर तो जेलम कहां से उकर जाती है स्री नगर से उकर जाती है अगला है कावेरी कावेरी है तिरुचिरापल तो यह कहां की रायदानी है यह केरल की है तो कावेरी नदी हो जाएगी केरल केरल कावेरी कावेरी केरल इस तरह आपको इसको रिलेट कर सकते हैं अगली नदी है गौमती नदी तो आप इसका पता होना चाहिए कि जो गौमती नदी है वो कहां से होकर जाती है तो इसका उद्गम संगम हो जाएगा जौन पुरसे तो गौमती नदी कहां से संगम हो इसका तो ये है जौन पुरसे तो गौमती नदी का संगम माना जाता है ब्रहमपुत्र नदी आपने कूपशनी होगी जो ब्रहमपुत्र के नाम से भी जानी आती है लेकिन वह उत्गम इस्तल कहां मारे आता है तो हूँ है उसका उत्गम इस्तल है दिब्रू गड़मे तो क्रेक्ट आंसर डिब्रू गड़ ब्रह्मपुत्र नदी कहां पर है डिब्रू गड़ में अगला है चम्बल नदी चम्बल नदी कहां पर है तो इसका क्रेक्ट आंसर हो जाएगा चम्बल नदी है कोटा पर तो कोटा से उकर जाती है चम्बल नदी अगली है कावेरी नदी का का उदिगंतल माने आता है श्रीरंग पत्टम Była consistent का उदिगं इस्तल है तो वो है कावेशी नधिका चले अगले प्रिस्न अगला है यमुनिथा यमुनन नदी act क modelo नधी धिल्ली में इसका उद्गम है जो की वहीं परीशिका मूल इश्थान भी हैって यमुनन नदी दिल्ली papa है अगली है अलकनन्दा अलकनन्दा नदी बद्री नाथ बद्री नाथ के दरनाथ जो उत्राकंड से होकर पढ़ते हैं तो अलकनन्दा नदी बद्री नाथ पर इस्टित है अगली है गोमती नदी गोमती नदी आपने पड़ी होगी चोकि लखनव उत्तरप्रदेश पर है तो लखनव कहां की वो है राज्तानी तो ये उत्तरप्रदेश की राज्तानी है लखनव अगली है अजमेर तो लूनी नदी कहां से ओकर गुजरती है अजमेर से ओकर गुजर करती है तो लू नहीं कि सपपकते हैं अजमेर कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब एसी वीडियो आपकी चैनल पर मैं लाता रहूवाँ घंत